क्या आपके घर में तेल को कच्चा खाया जाता है? आपका जवाब शायद ना ही होगा, लेकिन आजकल हम सब लोग इस तेल को कच्चा ही खा रहे हैं। आइए जानते हैं कैसे। ये है mayonnaise, जिसे हम सब आजकल काफी मात्रा में खा रहे हैं। देखिए इसे बनाया कैसे जाता है। पहले आता है अंडा, फिर लेमन जूस, उसके बाद विनेगर, टेस्ट के लिए मस्टर्ड और नमक, फिर आता है ढेर सारा ऑयल। वैसे तो ज्यादा ऑयल मतलब ज्यादा फैट, लेकिन mayonnaise में ऑयल कौन सा है इससे डिसाइड होगा कि हमारी हेल्थ को खतरा ज्यादा है या बहुत ज्यादा। फिर इन सभी ingredients को पकाते नहीं है, बस अच्छी तरह से मिक्स कर लो। हो गया आपका mayonnaise तैयार। इतना ज्यादा ऑयल, ये सब बीमारी लाने में बहुत ज्यादा सक्षम हैं। इसके बावजूद भारत में mayonnaise का मार्केट कुछ इस तरह से है। 2016 में एक बिलियन यूएस डॉलर्स से बहुत कम था, जो 2018 में एक बिलियन यूएस डॉलर्स से ज्यादा हो गया और 2023 में तो तीन बिलियन यूएस डॉलर्स से ज्यादा, जिसका सीधा सा मतलब है भारत के लोगों ने mayonnaise खाना कुछ ज्यादा ही कर दिया। और यही वजह से ये सब न्यूज़ के पीछे हमारी बदलती दिनचर्या के साथ mayonnaise भी एक कारण हो सकता है। इसलिए गलत चीजों से दूर रहे, अपने और अपने परिवार के स्वास्थ्य का ध्यान रखे।